Hello बच्चों, welcome back. आज हम लोग स्टार्ट करते हैं एक नया टॉपिक जिसका नाम है artificialselection. अब नाम से इसे कुछ समझ में आ रहा है, हम क्या करते हैं यहाँ पे सेलेक्टिव ब्रीडिंग करते हैं, चाहे प्लांट्स की या एनिमल्स की। और वो कैसे करेंगे, अपना मन मर्जी कोई हम इसमें डिजायर्ड ट्रेट का एडिशन करेंगे तो ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है, फिर से लिखते हैं सेलेक्टिव ब्रीडिंग ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स फॉर डिजायर्ड ट्रेट्स। ठीक है जी, तो इसमें हमने या तो प्लांट्स लिए या एनिमल्स लिए। अब देखो नाम में क्या समझ में आ रहा है, artificialselection. तो यहाँ पर नेचर का कोई रोल नहीं है, इसको हम आर्टिफिशियली कर रहे हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा artificialselection. ठीक है, so it is done artificially. ठीक है, यहाँ पे हम देखेंगे, फिर से ध्यान रखना है नेचर का रोल नहीं है, हम खुद से कर रहे हैं। अब जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग वाइल्ड मस्टर्ड का। ठीक है, अब देखो इसमें क्या होता है, वाइल्ड मस्टर्ड से हमने इसके एक एक ट्रेट में कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन किया, तो हमने देखा कुछ अलग अलग चीज़ें बन रही है। अब वो क्या बन रही है देखते हैं। जैसे वाइल्ड मस्टर्ड से ही हमारा बन रहा है कोलरबी, केल, फिर हम देखेंगे ब्रोकली बन रहा है इससे, फिर हम देखेंगे इससे और क्या बनता है, कॉलीफ्लावर बनता है, एंड दो चीज़ें और बनती हैं, वो क्या है देखो, एक है कैबेज और एक है हमारा रेड कैबेज। कहने को रेड कैबेज है बट ये थोड़ा वॉयलेट कलर का होता है, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, हमने किसी के इन्फ्लोरेसेंस पे काम किया, किसी के स्टेम पे काम किया, इस तरीके से हमने देखा एक वाइल्ड मस्टर्ड से हमने देखा हमने इतनी सारी चीज़ें जो है इससे बना ली। ठीक है भाई, तो हमारे पास एक ही एग्जाम्पल है artificialselection का। आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं एनिमल्स में। हम देखते हैं डिफरेंट टाइप की ब्रीड्स होती हैं डॉग्स की, तो वो क्या है उसमें आर्टिफिशियली सेलेक्ट किया। हम देखते हैं यहाँ पर डिफरेंट ब्रीड्स ऑफ डॉग्स, और इसी तरीके से हम बात कर सकते हैं हमारी हाइब्रिड काउस की।
हाइब्रिड काउज में हम लोग क्या देखते हैं कि दो अलग ब्रीड है, उसको हम लोगों ने क्या कराया, मेटिंग करवा दी, ठीक है। तो उस टाइम हम देखेंगे एक नया हमारे एक ब्रीड बना। अब उसमें हमारे पास देखेंगे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप लोगों ने पढ़े होंगे एनिमल हस्बेंड्री में भी। जैसे एक देखते हैं फ्रीज वाल, ठीक है, एक आता है होल्स्टीन फ्रीज। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है इसमें हमने क्या देखा कि या तो मिल्क का प्रोडक्शन अच्छा हो जाए या वो ड्रॉट उसकी जो वैल्यू है वो इम्प्रूव कर जाए, इस वजह से हम लोग क्या कराते हैं, उसकी ब्रीडिंग करा देते हैं। अभी हमने क्या कराया, आर्टिफिशियली तो कराया है ना। और देखते हैं यहाँ पे हॉर्टिकल्चर में भी इसका काम आता है। फिर हम देखते हैं बहुत सारी क्रॉप्स में भी, जो क्रॉप्स हैं उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके अंदर कुछ हम देखते हैं ऐसा ब्रीडिंग करते हैं या उसको डिजीज रेजिस्टेंट बनाने के लिए भी करते हैं हम लोग, ठीक है। तो क्रॉप्स को हम कैसा, high productivity and disease resistant crops. तो ये सारी चीज़ों में हमने क्या देखा कि artificialselection हो रहा है, मतलब हम खुद से उसमें सेलेक्ट कर रहे हैं ट्रेट, ठीक है, इसलिए इसको बोला आर्टिफिशियली सेलेक्टेड, ठीक है। अब देखो बच्चों, ये जो आर्टिफिशियली सेलेक्ट कर रहे हैं हम लोग, कोई भी ट्रेट है वो अपना इफेक्ट कितनी देर में दिखा रहा है, कुछ महीने लग रहे हैं, है ना। पर अगर यही चीज़ नेचर ने करना शुरू कर दिया तो उसको तो बहुत सारा टाइम मिला, मिलियंस ऑफ ईयर मिले, तो उसमें हम क्या देखेंगे, वो भी तो ऐसे कुछ ना कुछ सिलेक्शन कर सकता है ना। नेचर भी तो अपने फेवरेट को चूज कर सकता है, क्योंकि हमने तो कुछ महीने में कर दिया और नेचर को बहुत मिलियन ऑफ ईयर्स लगे, तो वो भी एक चीज़ चूज कर सकता है, एक फेवरेट जो ट्रेट होता है उसको चूज कर सकता है, और उसको हम कहते हैं natural selection. तो बच्चों बात करते हैं natural selection की। ये जो natural selection है ये भी क्या करता है, ये सपोर्ट करता है evolution को, सपोर्ट evolution. और natural selection के बारे में darwin ने भी बोला था और वालेस ने भी बोला था। तो लिखते हैं यहाँ पे, Darwin and Wallace talked about this. तो उन्होंने natural selection की बात की थी, ठीक है। तो अब देखो ये natural selection क्या चीज़ है। नेचर ऐसी रैंडमली किसी को सेलेक्ट कर रही है कि उसको समझ आ रहा है कि कोई पोकेमॉन है, हमने बोला पिकाचू मैं तुम्हें चुनता हूँ, क्या ऐसा होता है? नहीं। नेचर क्या देखेगी कि उस एनवायरनमेंट में कौन सबसे बेस्ट सूटेबल है, किसके अंदर ऐसा वेरिएंट है जिसकी वजह से उस एनवायरनमेंट में वो सर्वाइव कर जाएगा। ये चीज़ होता है हमारा natural selection में। इस तरीके से हमारा नेचर सेलेक्ट कर रहा है, ये नहीं कि हाँ तुम मुझे पसंद आए तुम मुझे पसंद आए, ऐसी वाली चीज़ नहीं होती है, ठीक है। तो देखते हैं अब जल्दी से क्या होता है हमारा natural selection में। इसमें एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ।
हम देखेंगे अठारह सौ पचास में, अठारह सौ पचास में हम देखेंगे इंग्लैंड में, इन अठारह सौ पचास इंग्लैंड, इस टाइम तक हमने क्या देखा था, इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ था। सो बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन हमने क्या देखा, इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले वहाँ पे जितने भी ट्रीज थे मान लेते हैं, ठीक है, वहाँ पर क्योंकि कोई इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो रखा तो हम देखेंगे कोई स्मोक सूट ऐसा कुछ चांसेस ही नहीं है, कोई पोल्यूशन नहीं है। तो हम क्या देखेंगे उस टाइम पे ट्री के जो ट्रंक है वहाँ पे क्या पाए जाएंगे, लाइकन, ठीक है, यहाँ पर पाए जाते हैं लाइकन। लाइकन जो होते हैं ये क्या भाई, किसके बीच का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है भाई, जल्दी से बताओ मुझे कमेंट में। देखो जरा तुम्हें बॉटनी भी कितनी आती है। तो अब ये जो लाइकन है ये हम देखते हैं ये सल्फर डाइऑक्साइड पोल्यूशन इंडिकेटर होता है, जहाँ पर हम देखेंगे पोल्यूशन होता है ये वहाँ पे नहीं पाया जा रहा। अब इस टाइम पे ये यहाँ पे पाया जा रहा है तो क्या इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर पोल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो हमने देखा ये जो इसकी पूरी जो ट्रंक है वो कैसी हो रखी होगी, वाइट कलर की हो रखी होगी। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इस टाइम पे पाए जा रहे थे दो टाइप के मॉथ। वो जो दो टाइप के मॉथ थे वो कौन से देखते हैं, एक है हमारे पास बिस्टन बिटुलेरिया और एक हम देखेंगे हमारे पास कौन से, बिस्टन कार्बोनिका या इसको कार्बोनेरिया भी बोलते हैं। तो बिस्टन बेटुलेरिया जो है ये हमारा लाइट विंग्ड मॉथ कहते हैं और इसको बोलते हैं डार्क विंग्ड मॉथ, ठीक है। ये हमारा लाइट कलर का था दिखने में और ये हमारा कैसा था, डार्क कलर का था, ठीक है। तो इस टाइम पे हमने क्या देखा कि यहाँ पर हम देखेंगे इसकी जो ट्रंक है यहाँ पे हम देख रहे हैं यहाँ पे बिस्टन बेटुलेरिया भी है और कार्बोनेरिया भी है। अब अज्यूम कर लेते हैं, ये मैं रेड कलर यूज़ कर रही हूँ, इसको तुम लोग समझोगे ये बेटुलेरिया है, ठीक है, बट एक्चुअल में इसको मानना है वाइट है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे ऐसे बहुत सारे वाइट वाइट कलर का है। कार्बोनिका, कार्बन, इसी से हमें समझ में आ जाना चाहिए कैसा है, डार्क कलर का, ये भी यहाँ पे पाए जा रहे हैं इस तरीके से। पर अब क्या होगा, जो प्रीडेटर होगा उसको कौन ज़्यादा दिखेगा, डार्क वाला ज़्यादा दिखेगा, क्योंकि जो वाइट वाला होगा, मैं यहाँ पे वाइट बना नहीं सकती थी इसलिए मैंने रेड बनाया, क्योंकि जो वाइट वाला होगा यहाँ पे वो कैसा होगा, वो तो यहाँ पे कैमोफ्लेज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लाइकन पाया जा रहा है। तो इस टाइम पे हमने क्या देखा, जो प्रीडेटर होगा वो सबसे ज़्यादा किसको अटैक करेगा, बिस्टन कार्बोनिका को, जिसको हम बिस्टन कार्बोनेरिया भी बोलते हैं, ठीक है। तो हम देखेंगे बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या हुआ, बिस्टन बिटुलेरिया जो है इसका अमाउंट तो ज़्यादा है, क्यों? क्योंकि इसका क्या हो जा रहा था, ये हमारा हो जा रहा था कैमोफ्लेज।
पर इसको हम देखेंगे बिस्टन कार्बोने कार्बोनिका को हमने देखा इसका अमाउंट कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको अटैक कौन कर रहा है, हमारा predator. It is attacked by predator. तो इसके साथ तो ये कहानी हो गई, ठीक है बच्चों। तो अभी तक
तक हम लोगों ने बात की थी इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले की।
अब हम बात करते हैं आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन, मतलब हम देखेंगे मतलब नाइन नाइनटीन ट्वेंटी के बाद, इसके बाद हमने देखा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया। अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, बहुत सारा स्मोक निकलेगा, बहुत सारा सूट निकलेगा, वो सारा जाके कहाँ हो जाएगा डिपॉजिट, ट्री की ट्रंक पे। अब बताओ क्या यहाँ पे लाइकन हमारा एग्जिस्ट करेगा? नहीं करेगा ना, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो गया, तो लाइकन तो हमारा जा चुका है। अब हमारी जो ट्री की ट्रंक है जो वाइट कलर की हो रखी थी वो नहीं दिखेगी, और अब कैसी हो गई, क्योंकि यहाँ पे डेपोजिशन हो गया बहुत सारा सूट का, इस वजह से कैसी हो गई, डार्क कलर की, ठीक है। अब हम देखते हैं फिर से वही बिस्टन बिटुलेरिया और बिस्टन कार्बोनिका के साथ क्या हुआ। Biston betularia and Biston carbonica, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर क्या हुआ, जो हमारे कार्बोनिका थे ये डार्क कलर के थे, ठीक है, ऐसे हो गए। और जो हमारे बेटुलेरिया थे जो वाइट कलर के थे, मेरे पास वाइट नहीं कर सकती यहाँ पे मैं, तो इसलिए रेड यूज़ कर रही हूँ। अब बताओ कॉन्ट्रास्ट में कौन ज़्यादा दिख रहा है, हमारा बिटुलेरिया या कार्बोनिका? बिटुलेरिया दिख रहा है ना, क्योंकि ये वाइट कलर का होगा। ब्लैक हम देखेंगे बैकग्राउंड उसमें वाइट कलर की चीज़ बहुत अच्छी खासी दिखेगी, और ब्लैक वाला क्या हो जाएगा, कैमोफ्लेज हो जाएगा। तो अब इस टाइम पे हम क्या देखेंगे, प्रीडेटर किसको अटैक करेगा, बिटुलेरिया को या कार्बोनिका को? वो अटैक करेगा किसको, बिटुलेरिया को। तो हम देखेंगे इसको प्रीडेटर अटैक करेगा। अब क्योंकि अटैक किया तो इससे क्या चीज़ होगा, इसका अमाउंट हो जाएगा डिक्रीज। ये अब क्या हो जा रहा है हमारा, कैमोफ्लेज हो रहा है, तो अब इसका अमाउंट डिक्रीज नहीं करेगा। अब इसका अमाउंट हम देखेंगे ये ज़्यादा पाए जाएंगे और बिस्टन बेटुलेरिया जो है कम पाए जाएंगे। अब देखो मैंने यहाँ पे ना एक लाइन बोली कि ये ज़्यादा पाए जाएंगे कम पाए जाएंगे। बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन मैंने क्या बोला था कि ये ज़्यादा पाए जाएंगे और ये कम पाए जाएंगे। क्या कभी भी मैंने ऐसा बोला कि एक जो स्पीशी वो बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो जाएगी? नहीं होगी ना, क्योंकि ऐसा होता ही नहीं है। जब हम देखें natural selection हो रहा है तो हम क्या देखेंगे, एक कोई कम ज़्यादा हो सकता है, बट एक पूरा का पूरा हम देखें वो जो जीन है या लील है वो पूरा एलिमिनेट हो जाए, ऐसा नहीं होता है। इतना क्लियर है बच्चों? ये ध्यान रखना, ये एन सी ई आर टी की लाइन है, तो ये ज़रा मैं लिख देती हूँ यहाँ पर।
So natural selection brings evolution and no variant is completely wiped out. ठीक है, ये ध्यान रखना है, ये इम्पोर्टेंट है ये वाली चीज़। और यहाँ पर जो मैंने आपको बताया कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, हमारे जो मॉथ थे पहले हमारा लाइट वाला था वो ज़्यादा पाया जा रहा था, बाद में हमारे जो डार्क वाले हैं वो ज़्यादा पाए जा रहे हैं। इस पूरे फिनोमिनन का हमने एक नाम दिया हुआ है और उसको हम बोलते हैं industrialmelanism. ठीक है, तो ये जो सारी कहानी मैंने बताई ये क्या है, industrialmelanism. ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं हमारे सेकेंड एग्जाम्पल की तरफ। सो सेकेंड जो हमारे पास एग्जाम्पल आता है उसको हम कहते हैं एंटीबायोटिक और ड्रग रेजिस्टेंस। इसमें क्या होता है देखते हैं। तो पहले मुझे ये बताओ, क्या ये एंटीबायोटिक हमारा खांसी जुकाम को ठीक कर सकता है? खांसी जुकाम किससे होता है? अब बताओ, क्या ये ठीक कर सकता है? तो जब नहीं कर सकता तो तुम लोग क्यों लेते हो भाई इसको जब खांसी जुकाम हो रहा है? तो देखो ये एंटीबायोटिक हम देखते हैं कि ये क्या हो रहा है, कुछ भी खांसी जुकाम बुखार कुछ भी हुआ, बहुत फ्रीक्वेंटली लोग लेना शुरू कर रहे हैं। आज से कुछ साल पहले इतना नहीं था, लेकिन अब हम देख रहे हैं बहुत ही कॉमनली ये यूज़ हो रहा है। कोई भी छोटी सी बीमारी हो रही है, कुछ भी हो रहा है, एंटीबायोटिक दो, खत्म करो। अब उसमें लोग भी बहुत शाणे हैं, पाँच दिन का कोर्स है, तीसरे दिन कहेंगे I am feeling better और छोड़ देते हैं उसको। ठीक है, ये हो गया। फिर कभी थोड़ी देर बाद फिर से कुछ टाइम बाद बीमार पड़ेंगे, फिर से उन्होंने सोचा कि वही दवाई ले लेते हैं, दोबारा कौन जाए डॉक्टर के पास, कौन दे उसको पैसे, तो दोबारा से वही वाली एंटीबायोटिक ले ली, खा लिया, उस टाइम भी थोड़ा बेटर लगेगा। थोड़ा टाइम और हुआ, फिर शायद कुछ महीनों बाद फिर से अगर वो वाली बीमारी फिर से उठी, मान लेते हैं बुखार था, वो उठा फिर से, अब फिर से उन्होंने वो दवाई ली ना, तो वो दवाई उनमें काम नहीं करेगी। अब वो एंटीबायोटिक उनमें काम क्यों नहीं कर रही है, रीज़न देखते हैं यहाँ पे। क्योंकि वो जब एंटीबायोटिक ले रहे थे किसी माइक्रोब के अगेंस्ट, वो अब क्या हो चुका है, वो हो चुका है रेजिस्टेंट, क्योंकि इतनी बार आप ले चुके हो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंट। इसलिए बोला जाता है एंटीबायोटिक का कम से कम यूसेज होना चाहिए। क्यों ऐसा natural selection में बोला गया है कि जो माइक्रोब्स हैं वो क्या हो गए, रेजिस्टेंट हो गए। अब यहाँ पे हम ऐसे ही मान सकते हैं कि नेचर ने सेलेक्ट कर लिया जिसमें एबिलिटी थी सर्वाइव करने की वो तो बच गए, और जिसमें एबिलिटी नहीं थी वो वाले सारे माइक्रोब क्या हो गए, मर गए ना। तो यहाँ पे नेचर ने सेलेक्ट किया जो स्ट्रॉन्ग था, जो सर्वाइव कर सकता था। ठीक है, तो हमने क्या देखा यहाँ पे, एंटीबायोटिक और ड्रग रेजिस्टेंस में जो माइक्रोब्स होते हैं become resistant with due course of time. इसीलिए बोला जाता है एंटीबायोटिक पहली बात तो बहुत फ्रीक्वेंटली लेनी नहीं है, और अगर आप उसका पूरा डोसेज ले रहे हो तो उसको कंप्लीट करो, ये नहीं कि दूसरे दिन हाँ मुझे बढ़िया लग रहा है सेट है आपको क्यों लूँ मैं क्यों लूँ मैं दवाई, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं हमारे थर्ड एग्जाम्पल की तरफ natural selection के, वो देखते हैं। सो थर्ड एग्जाम्पल हमारे पास है हर्बिसाइड रेजिस्टेंस। हाँ, तो देखो भाई हर्बिसाइड आप लोगों को पता है, रेजिस्टेंस भी पता है। अब क्या हुआ, ये जो हर्बिसाइड्स हैं इससे भी रेजिस्टेंट हो चुके हैं हमारे वाइल्ड प्लांट्स। इतना यूज़ किया इतना यूज़ किया कि उनके अंदर ऐसे चेंज आ गए कि वो अडाप्ट कर गए हैं कि अब वो इसको रेजिस्ट कर सकते हैं इस हर्बिसाइड को। ये भी क्यों हुआ, एक्सेसिव यूज से हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हमने देखी, चाहे industrialmelanism था, चाहे वो हमारा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस था, चाहे वो हर्बिसाइड था, इन सारे कांड के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है बताओ भाई? हम लोग रिस्पॉन्सिबल हैं। हम ही लोगों ने हम ही लोगों को चुल मची थी ना कि नहीं ये करते हैं वो करते हैं ये करते हैं, एंटीबायोटिक ले लेते हैं बहुत सारे सही हो जाएंगे, हर्बिसाइड छिड़क देते हैं हमारे वो बच जाएंगे, खेत बच जाएंगे। लेकिन जो वाइल्ड वैरायटी है वही बेचारी रेजिस्टेंट हो गई है, तो अब कहाँ से बचा लेंगे हम लोग, है ना। तो अब इन सारी चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? हम लोग हैं। इसीलिए हम ये जो natural selection है इसको एक और चीज़ बोल सकते हैं, evolution बाय एंथ्रोपोजेनिक एक्शन, ठीक है। तो देखते हैं ये क्या है हमारा natural selection is evolution by anthropogenic action. अब यहाँ पे हम देखते हैं एंथ्रोपोजेनिक का मतलब क्या होता है। एंथ्रोपोजेनिक का मतलब है मैन मेड, ये सारा मैन मेड, ये सारा जो है हमारा किया धरा है, ठीक है बच्चों। तो ये था थोड़ा सा natural selection के बारे में। आगे बढ़ते हैं। तो बेटा अभी तक हमने जितने भी एग्जाम्पल पढ़े उससे हमने एक चीज़ है वो डिड्यूस की, वो क्या चीज़ है देखो, evolution is not a directed process in sense of determinism. मतलब ऐसा नहीं है evolution एकदम सीधा सीधा पैसेज है कि हाँ ऐसे ही जाएगा, ये आड़ा टेढ़ा करके भी हो सकता है। हमें हम डिटर्मिन ही नहीं कर सकते कि आगे चल के कैसे हम इवॉल्व होंगे, हमारे अंदर क्या चेंज आएगा, ठीक है। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ हमने क्या देखा, ये एन सी ई आर टी की लाइनें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो evolution है, it is a stochastic process. Stochastic का मतलब क्या है यहाँ पे, सडन, अचानक से हो रहा है कोई चीज़, Sudden process. अब ये किससे बेस्ड है? सडन है तो ऐसा क्या होगा, देखो चांस इवेंट इन नेचर, कोई ऐसा इवेंट हो गया अचानक से जिसकी वजह से हो जाएगा, या फिर chance mutation in organisms, mutation हो गई, ठीक है। तो इन सब की वजह से हम देखेंगे हम इस प्रोसेस को क्या बोल सकते हैं, स्टोकास्टिक। तो evolution कैसा हमारा प्रोसेस है, स्टोकास्टिक, ठीक है बच्चों। तो देखो बच्चों, adaptiveradiation वर्ड से क्या समझ में आ रहा है, अडेप्ट किया और फिर रेडिएट कर गया, यही चीज़ तो है इसमें। और ऐसा कुछ हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, किसी ऑर्गन्स के बारे में हम जब पढ़ रहे थे तब था ऐसा कुछ, है ना। वो कौन से ऑर्गन थे जल्दी से मुझे बताओ कमेंट में, तब तक हम इसको समझते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, जो डिफरेंट स्पीशीज हैं वो इवॉल्व हो रही हैं और वो एक एक पॉइंट हम देखिए एक ज्योग्राफिकल एरिया से स्टार्ट हुई और वो लिटरली रेडिएट करके डिफरेंट ज्योग्राफिकल एरियाज में चली गई। इस टाइप के हम देखेंगे evolution को हम बोलते हैं adaptiveradiation, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या देखा, इसको एक और तरीके से समझ सकते हैं। मान लेते हैं कि बहुत सारे टाइप के एनिमल्स हैं यहाँ पे, यहाँ पर हो रहा था कंपटीशन फॉर फूड। अब इन्होंने क्या किया, वो कंपटीशन कम हो, अपना अलग अलग उन्होंने अपना वेरिएशन लाना शुरू किया और इस वजह से एक जगह से ये दूसरी जगहों में जाने लग गई और इनके अंदर कुछ कुछ चेंजेस भी आने लग गए, ठीक है। चेंजेस इसमें आने लग गए कि हम देखेंगे इसमें जो पहले जो ओरिजिनल थी स्पीशी और जो दूसरी वाली थी, इसमें हम देखेंगे इतना ज़्यादा डिफरेंस आ जाएगा कि आपस में मेट भी नहीं कर पाएंगी। आया समझ? ये चीज़ हुआ हमारा adaptiveradiation में। अब हम बात करते हैं इसके एग्जाम्पल्स की। तो बच्चों जो हमारे पास सबसे पहला एग्जाम्पल है वो है darwin फिंचेस का। अब इनको darwin फिंचेस क्यों बोला गया? ये एक्चुअली बहुत स्मॉल ब्लैक बर्ड्स थी। जब darwin जो है अपने वॉयज पे गए थे, उन्होंने देखा गैलापागोस आइलैंड पे एक कोई ऐसी कुछ कुछ बर्ड्स थी जो काफ़ी हद तक सिमिलर थी एक दूसरे में, लेकिन वो फिर भी डिफरेंट थी अपने फीडिंग हैबिट्स की वजह से, अपनी बीक्स की वजह से। तो उन्होंने वहाँ से क्या चीज़ इंटरप्रेट किया वो देखते हैं। तो देखो इसलिए क्योंकि इन्होंने इसके बारे में बताया इसलिए इसको बोल दिया गया क्या, darwin फिंचेस। तो हमने क्या देखा,
कि ये थी स्मॉल ब्लैक।
बर्ड्स, ठीक है। ये ओरिजिनली कैसी थी, सीड ईटिंग थी, पर अब वहां पर कंपटीशन होने लग गया। अब इनको अपने अंदर कुछ ना वेरिएशन तो लाना ही पड़ेगा ना। तो इन्होंने क्या देखा, इन्होंने कुछ चेंजेस लाए अपने अंदर। अब वो जो चेंजेस आए वो किस में लाए वो देखते हैं। चेंजेस जो आए इनमें वो आए changes in beak and feeding habits. So feeding habit में चेंज आया, इनका जो बीक का स्ट्रक्चर है उसमें चेंज आया, ठीक है। अब जो है हम देखेंगे जो ओरिजिनल हमारे जो सीड ईटिंग बर्ड्स थे वो कैसे हो गए। कुछ तो ऐसे हो गए जो कैक्टस ईटिंग हो गए, ठीक है, चेंज हो गए ओरिजिनल से। कुछ जो हो गए वो कैसे हो गए, कुछ हो गए हमारे इंसेक्टिवोरस या कह सकते हैं इंसेक्ट ईटिंग, और कुछ हम देखेंगे कैसे हो गए हमारे फ्रूट ईटिंग रह गए वो, और कुछ तो हमारे ओरिजिनल थे ही। यहाँ पे बस मैंने आपको एक ब्रॉड कैटेगरी बताई है कि यहाँ ये ओरिजिनल रह गए। यहाँ मैंने आपको ऐसे बताया कि ब्रॉड ये चार कैटेगरी हो गई हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा कैटेगरीज थी। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो कैक्टस ईटिंग वाले जो थे हमारे जितने भी बर्ड्स हैं, ये वापस सीड ईटिंग के पास नहीं जाएगा कि चलो मीटिंग करते हैं, ऐसा नहीं होगा, या इनके आजू बाजू नहीं जाएगा, ये आपस में ही मेटिंग करेंगे और अपनी पॉपुलेशन को बढ़ा लेंगे। पर हम देखेंगे इनका कोई ना कोई कॉमन ओरिजिन था, वो क्या इनके ओरिजिनल जो सीड ईटिंग बर्ड्स थे, ठीक है। ऐसे इंसेक्ट ईटिंग है, जब हमने देखा होगा कुछ हम देखेंगे एक जगह पे गए बहुत सारे कैक्टस थे, कुछ जो बर्ड्स हैं उन्होंने कैक्टस खाना शुरू कर दिया, बट बाकी सारे नहीं खा पाए, तब वो क्या करेंगे फिर, वो अपना कुछ और जरिया ढूंढेंगे खाने का। तो उसमें से कुछ गए उन्होंने इंसेक्ट खाना शुरू कर दिया, कुछ से वो भी नहीं खाया गया, उनको लगा राम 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 हमारा तो धर्म खराब हो जाएगा, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने फ्रूट खाना शुरू कर दिया, ये सारी चीज़ें कर दी। तो अब देखो इन्होंने आपस में मेटिंग शुरू कर दी, अपने जैसे बहुत सारे बना दिए। अब ये एक अलग हम देखेंगे स्पीशी बन चुकी है, ये अलग बन चुके हैं, ये अलग है, और ये तो हमारे अलग थे, ठीक है। तो एक ओरिजिनल स्पीशीज हमने देखा इतने सारे बन गए, पर इन सब का एक कॉमन एंसेस्टर है जो कौन है हमारा, जो सीड ईटिंग बर्ड्स है, ठीक है बच्चों। तो ये हमने देखा एक एग्जाम्पल था adaptiveradiation का। तो बच्चों बात करते हैं हमारे सेकंड और थर्ड एग्जाम्पल की, किसके, adaptiveradiation की। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारे ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स। तो इनको ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स क्यों बोला गया, अफ्रीकन मार्सुपियल भी तो बोल सकते थे, क्यों ऑस्ट्रेलियन बोला? क्योंकि ये सिर्फ वहीं पाए जाते हैं। ये हम लोगों ने पढ़ा है कहाँ पे, रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हमने क्या देखा होगा, एक कोई इनका एंसेस्टर होगा जिसके पास मार्सुपियल पाउच था, वो ऐसे थे। अब इसमें से अपनी नीड के अकॉर्डिंग, अपनी फीडिंग हैबिट्स के अकॉर्डिंग और भी बहुत सारे फीचर्स के अकॉर्डिंग ये रेडिएट करके बहुत सारे टाइप के बन गए। इसमें से मैंने यहाँ पे सात लिख दिए हैं मार्क्स। अब देखो इसको थोड़ा सा याद करने का तरीका मुश्किल लगेगा तुम लोगों को, तो इसको याद करने का तरीका देखो क्या है। एक तो बहुत अजीब से नाम है, दूसरा आप देखो या तो मार्सुपियम नाम में आ रखा होगा या वहाँ पर पाई जाने वाली एक जगह है टस्मेनिया, वहाँ से वर्ड आ रखा होगा। तो देखो मार्सुपियल मोल, नम्बैट, ये थोड़ा अजीब सा नाम है, स्पॉटेड कस्कस, स्पॉटेड कस्कस। फिर हम देखते हैं हमारा टस्मेनियन वुल्फ, बताया था टस्मेनिया, टस्मेनियन टाइगर कैट, और आखिरी आता है हमारा फ्लाइंग फेलेंजर। इसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे हम देखेंगे जो थोरासिक कैविटी है और हम देखेंगे जो आर्म्स है, इसके बीच में भी हम देखेंगे स्किन का फोल्ड होता है, जिसकी वजह से ये उड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे तो हमने देखे ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल से। अब यहाँ पे क्या हुआ, एक से इवॉल्व करके इतने सारे डिफरेंट टाइप के हो गए, रेडिएट कर गए ना अडाप्टेशन के अकॉर्डिंग। तो ये हमारा किसका एग्जाम्पल हुआ, adaptiveradiation का, ठीक है। अब बढ़ते हैं हमारे थर्ड एग्जाम्पल की तरफ।
प्लासेंटल मैमल, प्लासेंटल मैमल्स पता है, हम लोग भी इसी के अंदर आते हैं। इनको हम कहते हैं मेटाथीरिया, हम लोग क्या हैं, यूथीरिया, हम भी मैमल हैं, ये भी मैमल है। अब देखो यहाँ पर मान लेते हैं कि कोई, मान क्या लेते हैं, होता ही है कोई ना कोई हमारे कॉमन एंसेस्टर रहे होंगे, उनके पास हम देखें प्लासेंटा पाया जा रहा होगा, तो उसी में से रेडिएट करके इवॉल्व करके डिफरेंट टाइप के एनिमल्स हमारे निकल रहे थे, जैसे कि mole, ant eater, lemur, wolf, bobcat and flying squirrel, ये सब हो गया। अब एक से अडाप्ट करके क्या हो गई, रेडिएट कर गए, तो ये भी क्या हो रहा है यहाँ पे, डाइवर्जेंट evolution. यहाँ पर भी क्या हो रही है, डाइवर्जेंट evolution. पर अब हम लाते हैं कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट, वो कहानी का ट्विस्ट क्या है वो देखते हैं। अगर सेम हम देखेंगे या सिमिलर इकोलॉजिकल निश में हम देख रहे हैं कि दो ऐसे adaptiveradiation हो रहे हैं, हम देखेंगे कहीं ना कहीं वो आपस में सिमिलैरिटी लाने लग जाएंगे, और जब सिमिलैरिटी आने लग जाएगी मॉर्फोलॉजिकली अगर हम देखें तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं कन्वर्जेंट evolution. अब देखते हैं यहाँ पर ये भी मोल है, ये भी मोल है, फर्क ये है कि इसके पास मार्सुपियम पाया जा रहा है, इसके पास नहीं पाया जा रहा, पर दोनों का ओरिजिन क्या है, अलग है ना, पर मॉर्फोलॉजिकली ये कैसे है हमारे सिमिलर, तो ये आपस में क्या कर गए, कन्वर्ज। इसी तरीके से ये सारे नम्बैट और एंट ईटर आपस में कन्वर्ज कर जाएंगे, स्पॉटेड कस्कस लेमर आपस में कर जाएंगे, ये तो नाम से समझ आ रहा है, टस्मेनियन वुल्फ और वुल्फ ये कर जाएंगे, टस्मेनियन टाइगर कैट और बॉब कैट ये आपस में कन्वर्ज कर गए, और finally flying pillager and flying squirrel ये सारे आपस में क्या कर गए, कन्वर्ज कर गए। तो यहीं पे मैंने यही सेम चीज़ बताई कि अगर सेम या सिमिलर इकोलॉजिकल निश है, वहाँ पर हम देख रहे हैं जब दो अलग अलग adaptiveradiation हो रहे हैं तो जो एनिमल्स हैं they tend to be similar in morphology, ये ध्यान रखना है, दोनों का ओरिजिन एकदम अलग है। ये क्या है हमारे मार्सुपियल, ये क्या है हमारे placental mammal, but morphologically similar हो गए ना, तो इसलिए हम क्या बोलेंगे अब यहाँ पर क्या हो रहा है, कन्वर्जेंट evolution. ठीक है बच्चों, इतना क्लियर है? तो बच्चों जैसे मैंने आपको बताया, हम देख रहे थे जब सिमिलर इकोलॉजिकल निश था, इसकी वजह से क्या हो गया, उनमें आने लगी थी सिमिलैरिटी, अभी क्या करने लगे थे आपस में कन्वर्ज करने लग गए थे, तो ये क्या किसको लीड कर रहे थे, तो कन्वर्जेंट evolution. इससे पहले जो मैंने बनाया था टेबल, उसको ध्यान रखना है, एनसीईआरटी का है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें से काफी क्वेश्चंस आते हैं। तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म हो गया। अब हमारी बारी है क्वेश्चंस की। तो देखते हैं अपने दो क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, phenomenon of industrial melanism indicate. तो इसमें से क्या चीज इंडिकेट कर रहा है हमारा industrialmelanism. नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हमारा question, following diagram provides an example of, इन चारों में से आपको बताना है ये डायग्राम क्या हम लोग एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो जल्दी से मिलते हैं हम लोग। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.